हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट करेंगे अपना नया टॉपिक दैट इज़ fisheries. हम जो चैप्टर स्टडी कर रहे हैं वो है strategies for enhancement in food production, जो कि ट्वेल्थ की थर्ड यूनिट का सेकंड चैप्टर है। तो इसमें अभी तक हम animal husbandry, poultry farming, animal breeding ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं अपने प्रीवियस वीडियोस में। तो आज हम स्टार्ट करेंगे विद fisheries, क्योंकि हमें पता है कि जितने भी कोस्टल एरियाज़ हैं वहाँ पे fishes are the major source of food. तो फ़िश के प्रोडक्शन को भी बढ़ाने की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। तो let's start with fisheries. It is a practice of catching, processing, selling of fish, shellfish. Shellfish में क्या क्या आ जाएगा? Mollusc, mussels, oysters and crustaceans also. तो इन सभी को कैचिंग, प्रोसेसिंग और सेल करना that is that comes under the fisheries. अब fisheries की हम बात करें तो fisheries में दो मेन इसके हम टाइप्स पढ़ते हैं, AQUACULTURE एंड PISCICULTURE. हालांकि बहुत सारे टाइप्स हैं, मैं आगे आपको डिटेल में करवाऊंगी। बट AQUACULTURE का मीनिंग है कि जिसमें हर एक तरह के एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म का प्रोडक्शन, रियरिंग सब किया जाए। Mean all type of aquatic organism means इसमें मैक्सिमम जितने भी एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म हैं वो आ जाते हैं। इसमें क्या होता है, आप क्या करते हो, अगर एक आप कोस्टल एरिया के नज़दीक में हो तो आप कोस्टल एरिया के साथ में एक एरिया में इस तरह का कल्चर जो है वो तैयार कर सकते हो, जिसमें आप maximum type of aquatic organism को रियर कर सकते हो। तो इसमें एक बहुत बड़ा फ़ायदा हमें मिलता है कि बहुत ही कम अमाउंट में जो फीड है वो हमें बाहर से चाहिए, क्योंकि आप यहाँ पे मैक्सिमम ऑर्गेनिज्म को रखते हो जो कि एक फूड चेन के थ्रू एक दूसरे से जुड़े होते हैं, तो बाहर से फीड की रिक्वायरमेंट हमें नहीं होती है। ये बहुत ही ज़्यादा इकोनॉमिकल है क्योंकि इससे बहुत सारी सब्सटेंसेस जो है हमें मिलती हैं। अब आ गया नेक्स्ट is PISCICULTURE. PISCICULTURE जिसमें सिर्फ हम फिशेस का ही प्रोडक्शन करें, मीन्स हम एक कल्चर मीडियम तैयार करें, एक आर्टिफिशियल पॉन्ड या आर्टिफिशियल जो है एक एरिया हम डेवलप करें जहाँ पे हम फिशेस को रियर करें, that is known as PISCICULTURE. इसमें सबसे बड़ी इसकी लिमिटेशन मानी जाती है कि सारी की सारी फीड आपको बाहर से ही देनी पड़ती है and it give only food substances. ये सिर्फ फूड सब्सटेंसेस ही प्रोवाइड करता है और सब्सटेंसेस ये प्रोवाइड नहीं करता। तो यहाँ पे आपको बता रही हूँ क्योंकि जब भी हम PISCICULTURE करते हैं तो उसका एक बहुत एडवांस्ड टाइप माना जाता है composite fish culture. What is composite fish culture? जिसमें हम एक एरिया में जो हमने आर्टिफिशियल पॉन्ड बनाया है, एक कल्चर मीडियम हमने तैयार किया है वहाँ पे फिशेस के लिए, उसमें हम अलग-अलग टाइप्स की जो स्पीशीज़ हैं उनकी फ़िश को हम वहाँ पे रियर करते हैं, जिससे हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होता है। लेकिन वहाँ पे हमें ये ध्यान रखना पड़ता है कि मान लो कि एक ये पॉन्ड है, मैं आपको यहाँ से एक डायग्राम के थ्रू बताती हूँ कि मान लो ये कल्चर जो हमने पॉन्ड तैयार किया है जिसमें हम अलग-अलग स्पीशीज़ जो है फिशेज़ की रख रहे हैं, लेकिन हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि हम ऐसी फिशेज़ ऑप्ट करें जो कि एक दूसरे से हैबिट्स में और फूड हैबिट्स में अलग-अलग हों। जैसे कि अब अगर हम यहाँ पे एग्जांपल दिया आपको कैटला का, कैटला एक सरफेस फीडर फिश है, तो इसको हम यहाँ पे रखेंगे तो सरफेस फीडर ज़्यादातर इसका एरिया ये है। फिर मिडल जोन के लिए हम किसको सिलेक्ट करेंगे, रोहू। रोहू मिडल जोन में ही रहेगी, ये इसके साथ कम्पीट नहीं करेगी कैटला के साथ। इसके अलावा मृगल एंड कॉमन कार्प, ये बॉटम फीडर हैं जो बॉटम वाले पार्ट में ही रहती हैं। तो इन दोनों का जो एरिया है वो अलग-अलग होने की वजह से इनमें कंपटीशन भी नहीं होगा, इनकी फूड हैबिट्स भी अलग-अलग हैं जिसकी वजह से फूड के लिए भी आपस में कम्पीट नहीं करेंगी। तो इस तरह का जो कंपोजिट फिश कल्चर होता है ये बहुत ही इकोनॉमिकल होता है और इसमें अकॉर्डिंग टू जोन और फीडिंग हैबिट्स के अकॉर्डिंग जो है फिशेज को सिलेक्ट किया जाता है। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ फिशेस। हमें पता है जो fisheries हैं उसमें <clears throat> दो तरह की फिशेस को हम ऑप्ट करते हैं, fresh water fishes and marine fishes. Fresh water में कौन-कौन सी आ जाती हैं, जो इस साइड मैंने मेंशन कर रखी हैं, ये सारी की सारी आपकी एनसीईआरटी में मेंशन्ड है। सेम इस यहाँ पे भी जो मैंने मेंशन किया इस साइड वो आपकी एनसीईआरटी में मेंशन्ड है। ये वाली आपकी एडिशनल मैंने यहाँ पे ऐड की हुई है, लाइक दिस वन आल्सो। तो फ्रेश वाटर फिशेस कौन-कौन सी है, like catla, rohu, common carp and mrigal. और मराइन वाटर जिनको हम fisheries में रियर करते हैं that is pomfret, hilsa, sardine, mackerel, salmon, Bombay duck and tuna. These are the different type of fisheries we opt for our pisciculture. Now let's start with the economic importance of fishes. अब fishes की क्या-क्या इंपॉर्टेंस है, हमें उनसे क्या-क्या मिलता है। सबसे पहला तो हमें पता ही है एज ए फूड जो है हम उसको यूज़ करते हैं। सेकंड डिजीज़ कंट्रोल। अब डिजीज़ कंट्रोल कहाँ से हुआ, जब मैंने आपको ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ वाला चैप्टर जो है वो करवाया था, उसका वीडियो बनाया था, तो मैंने आपको बताया था हम किस तरह से जो लार्वी ऑफ मॉस्किटो है उसको कंट्रोल कर सकते हैं in case of large ponds. जहाँ पे बड़े-बड़े पॉन्ड होते हैं हम उनको फिलअप नहीं कर सकते, तो वहाँ पे हम कैसे कंट्रोल करेंगे, तो एक स्मॉल फिश होती है गैम्ब्यूसिया जो कि मॉस्किटो के लार्वा को किल कर देती है और मॉस्किटो को के लार्वा जो हैं उनकी ये प्रीडेटर है, ये उनको खाती है। तो ये डिजीज़ कंट्रोल करने में भी बहुत हेल्प करती हैं। साइंटिफिक वैल्यू, अब बहुत हमें इवोल्यूशन के बारे में भी बहुत कुछ पता चलता है फिशेज से। हमें एक ऐसी फ़िश भी हमें मिली है दैट इज़ सीलोकैंथ। तो कोलोकैंथ भी कहते हैं, सीलोकैंथ भी कहते हैं, जो हमें इवोल्यूशन के बारे में बताती है। उसमें ऐसे करेक्टरिस्टिक हैं जो हमें ये बताते हैं कि जो फिशेस के फिशेस के बाद एम्फीबियंस का इवोल्यूशन हुआ था और that is a connecting connecting link between the two. तो इनकी साइंटिफिक वैल्यू भी बहुत ज़्यादा है। एम्प्लॉयमेंट, fisheries जो हैं, चाहे वो AQUACULTURE है चाहे PISCICULTURE है, large number of people are employed in this profession. Next, income का एक बहुत ही अच्छा सोर्स माना जाता है। Other products, oil, manure, glue भी हमें इनसे मिलता है, लेदर मिलता है और सबसे जो इम्पॉर्टेंट है दैट इज़ पर्ल। ठीक है, तो पर्ल इंडस्ट्रीज जो है fisheries के ऊपर और AQUACULTURE के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट है। तो अब हम फिश प्रोडक्शन में देख लेते हैं कौन-कौन सी फिशेज होती हैं। फिश प्रोडक्शन में दो तरह की फिशेज होती हैं, finned true fishes and shell fishes. Finned true fishes जो एक्चुअल में ट्रू फिशेज हैं, जो कि पाइसेस के अंडर आती हैं, और शेल फिशेज वो हैं जो अदर फाइलम्स में इंक्लूडेड हैं लाइक प्रॉन्स एंड मोलस्क। इनका भी बहुत लार्ज स्केल पे कंजप्शन किया जाता है। अब इनकी क्यों इनको एज ए फूड जो है जो लोग हैं वो काफ़ी ऑप्ट करते हैं, उसके पीछे रीज़न है इनकी न्यूट्रिटिव वैल्यू। इनमें 14 टू 25% प्रोटीन होता है, विटामिन ए है, डी है और most important that are easily digestible. ये बहुत ही इजीली डाइजेस्ट हो जाते हैं। Now what is the rank of India in fish production? Fish production में जो इंडिया का रैंक है that is seventh. Seventh rank is because of its long coast line. इसकी जो इंडिया की कोस्ट लाइन है, रिवर्स हैं, आइलैंड वाटर बॉडीज है, ये अराउंड 7500 किलोमीटर्स है, जो कि एक बहुत बड़ा एरिया माना जाता है, जिसकी वजह से इंडिया का जो फिश प्रोडक्शन में रैंक है that is seven. Now what are the types of fisheries on the basis of mode of obtaining fish? अब हमने fisheries को दो में डिवाइड कर रखा है according to mode of obtaining fish, कि हम फिश को कैसे ऑब्टेन करते हैं। तो first one is capture fishery and second one is culture fishery. नाम से ही पता चल रहा है कैप्चर जिसमें किसी भी वाटर बॉडी में जाके आप उसको कैप्चर कर रहे हो जो कि नेचुरली वहाँ पे प्रेजेंट है, जैसे कि मैराइन वाटर में या इनलैंड वाटर बॉडीज़ है, कोई रिजर्वायर है, कोई रिवर है, वहाँ से आप कैप्चर कर रहे हैं फिश, फिशेज को, that is known as capture fishery. Culture fishery जहाँ पे आप एक प्रॉपर एक एरिया में अपने अकॉर्डिंग फिशेज को कल्चर करते हैं, that is culturing, rearing, harvesting of fishes in ponds, tanks, lake, reservoir, that is लेक्स, रिजर्वायर्स। तो इसमें हम क्या करते हैं कि मान लो एक रिजर्वायर है या लेक है, उसमें ये गवर्नमेंट की तरफ से परमिशन जो है गवर्नमेंट से ली जाती है वहाँ पे कल्चर फिशरी करने के लिए, और वहाँ पे जो भी फिशेज रियर की जाती हैं वो अकॉर्डिंग टू चॉइस की जाती हैं, अकॉर्डिंग टू देयर प्रोडक्शन की जाती हैं। तो कल्चर fisheries के भी तीन टाइप हैं, मैरीकल्चर, एक्वाकल्चर एंड PISCICULTURE. अभी हम पढ़ के हटे हैं इसको। मैरीकल्चर जिसमें मैराइन फिशेज, शेल फिशेज और सी वीड्स को कल्चर किया जाता है, और एक्वाकल्चर जिसमें फिन फिशेज और शेल फिशेज को कल्चर किया जाता है। थर्ड वन इज PISCICULTURE, सिर्फ फ्रेश वाटर फिशेज को ही इसमें कल्चर किया जाता है। नाउ व्हाट इज सम, यहाँ पे कुछ आपको मैराइन फिशेज के नाम बता रही हूँ। Some marine fishes of high economic value, कौन कौन सी फिशेज हैं जिनकी इकोनॉमिक वैल्यू बहुत ज़्यादा है। uh, दोनों तरह की बता देती हूँ, फिन्ड फिशेज की भी और शेल फिशेज की, जो मार्केट में जिनकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। तो एग्जाम्पल है इसके मुलेट्स, भेटकी एंड पर्ल स्पॉट्स। शेलफिश में आ जाते हैं दोनों तरह के fresh water prawn and marine water prawn. तो इनके साइंटिफिक नेम आपको यहाँ पे दे रखे हैं। Fresh water prawn that is Macrobrachium rosenbergii, और मैराइन वाटर जो प्रॉन है दैट इज पीनियस मोनोडोन। तो इनका बहुत ही लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन किया जाता है। तो आज इस वीडियो में हमने डिस्कस किया कि what are the fisheries, what are the products we obtain from fisheries, what are the types of fisheries, और क्या-क्या उसकी इम्पोर्टेंस है, क्या-क्या प्रोडक्ट जो है प्रोडक्ट्स भी हमें उनसे मिलते हैं। तो आपको ये वीडियो समझ आ गया, आपको अच्छा लगा तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks everyone.